मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं राशिफल की पंचांग के साथ में। तो दिन है सोमवार का, तारीख है 18 सितंबर 2023, भाद्रपद शुक्ल तृतीया पर चंद्रमा तुला राशि और चित्रा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा सात, शुभ रंग रहेगा सिलेटी, शुभ दिशा रहेगी ईशान, राहु काल रहेगा सुबह साढ़े सात बजे से नौ बजे तक का, रवि योग रहेगा दोपहर को बारह बजकर आठ मिनट से लेकर अगले दिन सुबह छह बजकर आठ मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह दस बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर आठ मिनट तक का। विशेष क्या है, हरतालिका तीज है, देवी गौरी का, महादेवी का विशेष पर्व है ये हरतालिका तीज। और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी माता गौरी और भगवान शंकर से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको कैसे हरतालिका तीज पर जीवन साथी को लंबी आयु प्राप्त होगी, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, संपत्ति को लेकर विवाद के योग हैं, कारोबारी लाभ होगा, परिजनों से मतभेद के योग हैं, भाषा पर काबू रखें, कोई भी महत्वपूर्ण फैसले लेने से बचें। उपाय ये करें कि चंदन की अगरबत्ती जलाएं, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। अचानक धन लाभ के योग हैं, प्रेम जीवन सफल रहेगा, घरेलू जीवन सुखमय रहेगा, कारोबार में नई योजना बनाएंगे, रिश्तेदारों से सहयोग प्राप्त होगा। उपाय ये करेंगे पूजा घर में साबूदाना चढ़ाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। मन अस्थिर रहेगा, किसी अनजान डर से परेशान रहेंगे, दाम्पत्य जीवन में तालमेल बनाकर रखें, लाभ के कई मौके मिलेंगे, सेहत पर पूरा ध्यान दें। उपाय ये करें कि पूजा घर में साबूदाना चढ़ाएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। आत्मबल में वृद्धि होगी, भाई बहन से संबंध मजबूत होंगे, संपत्ति से लाभ के योग हैं, परिजनों का सहयोग मिलेगा, संतान पक्ष से खुशखबरी मिलेगी। उपाय ये करें कि कागज पर श्रीम लिखकर जेब में रखें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। पिछली परेशानियों से राहत मिलेगी, संतान से मतभेद के योग हैं, व्यवहार और भाषा पर नियंत्रण रखें, मानसिक अशांति रहेगी, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए पानी रखें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। भाई बहन से सहयोग मिलेगा, आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा, अचानक धन प्राप्ति के योग हैं, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, कारोबारी लाभ होगा। उपाय ये करें कि सिक्के पर चंदन लगाकर पर्स में रखें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। मन में भय की स्थिति रहेगी, गुस्से पर नियंत्रण रखें, कारोबारी फैसले पूरी सतर्कता से लें, जीवन साथी की सलाह से लाभ होगा, घरेलू सुख में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में सफेद फूल चढ़ाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे।
धर्म कर्म में रुचि रहेगी, सेहत पर ध्यान दें, नौकरी पेशा को बड़ा लाभ होगा, कार्यक्षेत्र की स्थिति सुधरेगी, पुराने दोस्तों से भेंट लाभदायक रहेगी। उपाय ये करेंगे तुलसी पर चंदन से धूप करें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। भाषा पर नियंत्रण रखें, महत्वपूर्ण का या महत्वपूर्ण यात्रा के योग हैं, घरेलू काम समय पर पूरे होंगे, कुमारों को विवाह का प्रस्ताव मिलेगा, बुजुर्गों की सलाह से लाभ होगा। उपाय ये करें कि किसी कन्या को बताशा दान करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। कोई शुभ समाचार मिलेगा, जीवन साथी के साथ में रिश्ते सुधरेंगे, सुख सुविधाओं पर धन खर्च होगा, कार्यक्षेत्र से संबंधित यात्रा के योग हैं, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि सफ़ेद रुमाल जेब में रखें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। नए काम में रुचि बढ़ेगी, गाड़ी चलाते समय सतर्क रहें, कारोबारी विरोधियों से सतर्क रहें, पिछले कामों से लाभ होगा, दफ्तर का माहौल खुशनुमा रहेगा। उपाय ये करें कि मखाने जल प्रवाह करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी, दफ्तर में अधिकारी खुश रहेंगे, पिता का पूरा सहयोग मिलेगा, सुख सुविधाओं पर खर्चा होगा, आय में बढ़ोतरी के योग हैं। उपाय ये करें कि तुलसी पत्ते पर चंदन लगाकर पूजा घर में चढ़ाएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो जीवन साथी को लंबी आयु प्रदान करेगा। देखिए खास दिन है ये, भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि है और ऐसे में हरतालिका तीज मनाए जाने का विधान है। इसे हरकाली तीज भी कहा जाता है। हरतालिका तीज का विधान माता गौरी से है और भगवान शंकर से है और ऐसे में हरकाली तृतीया यानी कि हरतालिका तीज मनाए जाने का विधान भी है। तो ऐसे में क्या करें, जीवन साथी की लंबी आयु के लिए दंपत्ति यानी कि पति पत्नी शिवालय जाकर पूजन करें और जीवन साथी की लंबी आयु के लिए दंपत्ति शिव पार्वती पर चंदन चढ़ाकर उसे नित्य इस्तेमाल करें और पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम गौरी शंकराय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, जीवन साथी को लंबी आयु प्राप्त होगी और आपका दाम्पत्य जीवन रहेगा खुशहाल। तो दोस्तों कल आपसे फिर मुलाकात होगी, आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।